हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो मैं विकास सिंह Shree Ram Educators के प्लेटफॉर्म पे आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। और स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का एक और इम्पोर्टेंट Derivation जो कि चैप्टर सेवन gravitation से है। तो आज के बाद हम लोग gravitation की Derivation स्टार्ट कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं कि जो स्मॉल जी है वो हाइट के साथ कैसे वेरी करता है। स्टूडेंट, ये ऐसा वेरिएशन है स्मॉल जी का जिसमें स्टूडेंट को मैक्सिमम कंफ्यूजन रहता है। स्टूडेंट, सबसे पहले मैं ये बता दूं कि हमने एक पूरा Playlist बनाया हुआ है जिसके अंदर हम क्लास इलेवेंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट Derivation हैं उसको एक ही Playlist में कर रहे हैं। और स्टूडेंट, उस Playlist का नाम है important physics derivation playlist for class eleven. आप उसको हमारे चैनल से भी चेक कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी आप वहां से भी उसको चेक कर सकते हैं। स्टूडेंट, यहाँ पे जो भी चीज मैं लिखूंगा आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, वो डायरेक्ट आप Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। इसी वीडियो के अंदर उसका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हुआ है, वहां से आप जो भी चीज मैं यहाँ पे लिखूंगा उसका Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट, आज के अपने इस Derivation को शुरू करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, जी का सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जी का क्या-क्या Formula होता है। तो एक बेसिक Formula सबने पढ़ा होगा, G equal to G M by R square, सबने पढ़ा होगा। इसमें capital G universal gravitational constant, capital M mass of earth और capital R radius of earth है। अभी मैं अर्थ के रिस्पेक्ट में ही बात कर रहा हूं, ठीक है स्टूडेंट। तो अब हम ये देखेंगे कि जैसे जैसे अगर इसका एच के टर्म में Formula देखा जाए तो एच के टर्म में क्या Formula होगा, एच के टर्म में इसका Formula होगा G equal to G M upon R plus H का होल स्क्वायर। एच क्या है यहाँ पे, एच क्या है यहाँ पे, तो एच है जैसे कि अगर अर्थ है, ये अगर अर्थ है तो इसके, ये इसका radius है, तो इसके सरफेस से आप कितनी ऊंचाई पे हैं वही आपकी एच है, वो वैल्यू जो है आपकी एच है, ठीक है ना। तो एच क्या है कि भाई कितनी ऊंचाई पे आप पहुंच गए, सरफेस से कितनी ऊंचाई पे आप पहुंच गए वही एच है। स्टूडेंट, इसके Derivation के पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि इसके तीन फॉर्मूले आते हैं और ये मैक्सिमम कंफ्यूजिंग है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो डिराइव करने से पहले वो तीनों फॉर्मूले मैं लिख देता हूं और ये लिख देता हूं कि उनका आप कब कब इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहला Formula है स्टूडेंट जो यहाँ पे लिखा हुआ है G equal to G equal to G M by R square. इस फॉर्मूले का इस्तेमाल आप तब करिएगा स्टूडेंट जब एच की वैल्यू लगभग लेस देन ट्वेंटी डिग्री के, ट्वेंटी किलोमीटर के बराबर हो, लेस देन ट्वेंटी किलोमीटर के। अब आप बोलेंगे कि सर ये कहाँ लिखा हुआ है, तो मैं बोलूंगा ये कहीं लिखा नहीं हुआ है, बस ये मैं समझने के लिए आपको बता रहा हूं कि इतने तक आप इसको लगा सकते हैं सेफली, यानी इतने तक आप जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट मान सकते हैं। ये कहीं नहीं लिखा हुआ, लेकिन मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं कि जहां जब तक आपको इतना वैल्यू है तब तक आप लगा सकते हैं। एक और इसका Formula होता है, जब आप थोड़ा और ऊपर जाइए तो जी एच की वैल्यू, जी एच का एक और Formula होता है G into one minus two H by R.
ये g h क्या है? तो किसी हाइट पे जो g की वैल्यू है उसको g h लिखा जा रहा है, और ये जो यहाँ पे g लिखा है वो क्या है? वो ये वाला g है, यानी g एट सरफेस या g नियर सरफेस, ये वाला है। H क्या है? तो जैसे अभी ड्राइंग बनाया था आपको, उसमें अर्थ से हाइट है, अर्थ के सरफेस से हाइट है, कितना ऊपर आप वो पर्सन जा रहा है। ये Formula आप कब यूज करेंगे? तो इस फॉर्मूले को स्टूडेंट आप यूज करिएगा जब 20 किलोमीटर से लेके इसकी हाइट आर बाई फोर तक हो। आर बाई फोर जैसे अर्थ का रेडियस कितना होता है? 6400 किलोमीटर। तो ये Formula आप यूज करिएगा जब h की वैल्यू 20 किलोमीटर से लेके 1600 किलोमीटर के बीच में होगी। अब फिर अगेन बोलोगे कि सर ये कहाँ लिखा हुआ है, तो मैं फिर बोलूंगा कि ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। जब आप कोई भी बुक को देखेंगे ना, जिन्होंने इस gravitation के क्वेश्चन को किया होगा या उनके सॉल्व सॉल्यूशन भी देखेंगे ना, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि अरे एक बार तो ये, ये वाला Formula यूज कर रहे हैं, फिर इसके नीचे एक और Formula लिखने वाला हूं, फिर बोलेंगे कि एक बार ये, ये यूज कर रहे हैं, तो मैं कैसे पता करूंगा कि कब कौन सा यूज करना है। तो उसी लिए मैं आपको आइडिया बता रहा हूँ। ये स्टूडेंट ये एक्सपीरियंस के आधार पे मैं आपको बता रहा हूँ, क्लियर कट कहीं भी लिखा हुआ नहीं मिलेगा, लेकिन मैं आपको एक आइडिया, जैसे बच्चा पूछता है ना कि सर कहाँ डिसाइड करें, कैसे डिसाइड करें कि कौन सा Formula लगाए, तो उसके लिए मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं कि 20 किलोमीटर से लेके 1600 किलोमीटर तक आप इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करिएगा। हालांकि कभी भी आपको ऐसा नहीं बोलोगे कि सर 1600 पे होगा तो क्या करेंगे, 20 पे होगा तो क्या, कभी भी वो वाली सिचुएशन नहीं आएगी आपको, ऐसा मत समझो, क्योंकि ये ऐसा कोई फिक्स बाउंड्री नहीं है, ये बस समझने के लिए एक बाउंड्री बनाया गया है, ठीक है ना। तो ऐसे डिस्कशन का विषय नहीं है ये। तीसरा स्टूडेंट एक लास्ट Formula आता है G H equal to G upon one plus H by R का whole square, one plus H by R का होल स्क्वायर, ये तीसरा Formula है। तो इस फॉर्मूले को आप तब यूज करिएगा जब h की value greater than R by four है। तो उस सिचुएशन में जब हाइट, जब आप आर बाई फोर से यानी 1600 किलोमीटर से ऊपर चले जा रहे हैं अर्थ के सरफेस पे, तब आप ये वाला Formula यूज करिएगा G H equal to G upon one plus H by R का होल स्क्वायर, ठीक है। ये सब चीजें कहां से आई, तो देखो स्टूडेंट, एक तरीका होता है पढ़ने का, खुद पढ़ो, कंफ्यूज हो, तीन चार दिन में पाथ निकालो, और मैं डायरेक्ट बता रहा हूं इसके सारे सोल्यूशन अलग अलग जब पब्लिकेशन के बुक में देखोगे तो तुम्हें समझ में आएगा कि कभी वो ये यूज कर रहा है, कभी वो ये यूज कर रहा है, तो तुम कंफ्यूज हो जाओगे कि ऐसा क्यों है, कब हमें पता करना है कि हालांकि मैं Derivation करूंगा तो हाँ आपको जरूर पता चल जाएगा कि ये वाला Formula क्यों बीच में है और ये वाला Formula क्यों लास्ट में है, क्योंकि इस फॉर्मूले में कोई एजम्पशन नहीं है, इसमें एक एजम्पशन है, वो भी मैं डिराइव करूंगा तो आपको पता चल जाएगा। तो ये चीज आप अच्छी तरह से समझ लेंगे तो आपके लिए क्वेश्चन सॉल्व करना आसान होगा। स्टूडेंट h की वैल्यू से डिसाइड होगा, 20 किलोमीटर से कम है तो ये यूज करो, 20 किलोमीटर से लेकर आर बाई फोर के बीच में है तो ये दूसरा Formula यूज करो। और मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूं कि मैक्सिमम केसेस में आपको सेकंड वाला Formula यूज होगा जो आपके क्लास इलेवेंथ में बच्चे हैं। लेकिन एग्जामिनर अगर इंटेलिजेंट होगा, एग्जाम अगर अच्छा होगा, तो वो जानता है कि अधिकतर जो छोटे शॉर्ट फॉर्मूले लिखे रहते हैं ना, शॉर्ट फॉर्मूले की जो बुक आती है उसमें ये दूसरा वाला फॉर्मूला लिखा रहता है बस। तो जो एग्जामिनर अच्छा होगा या जो पेपर सेट करने वाला या कंपटीशन अच्छा होगा तो वो जानता है इस बात को कि बच्चा कहाँ फंसेगा। वो एच की वैल्यू सीधे आर बाई टू दे देगा। ये फॉर्मूला लगाओगे जी एच की वैल्यू जीरो आ जाएगी, लास्ट वाला लगना है उसमें। तो वही मैं बता रहा हूं कि सारी चीजें सोच समझ के यहाँ पे मैंने लिखी है और अपने एक्सपीरियंस से इसके अंदर लिखा है स्टूडेंट। तो चलिए Derivation थोड़ा सा ही इसको नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और इनका हम Derivation स्टार्ट करते हैं कि इनको हम किस तरह से डिराइव करेंगे, ठीक है ना। तो याद रखिएगा स्टूडेंट, ये तीनों ही फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक बात बस इसमें और डिस्कस करना चाहूंगा कि अगर कुछ लोग बोलेंगे सर एच की वैल्यू दी ही ना हो फिर क्या करें, जैसे ये तो बात तब है ना कि जब एच की वैल्यू दी हो तब आप डिसाइड कर सकते हो कौन सा फॉर्मूला लगा, अब दी ही ना हो फिर कैसे डिसाइड करोगे। तो उसके लिए सिंपल है कि जब नहीं दे रखा है तब आप दूसरा वाला फॉर्मूला यूज करो। अब बोलोगे सर ये क्यों, क्यों, क्यों यूज करें, तो उसके लिए मैं आपको बताता हूं बच्चों, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपके इस फॉर्मूले से हो जाएंगे। आप इसको यूज करो। अब इसको यूज करने के बाद मान लो आपके एच की वैल्यू आ गई आर बाई फोर से ज्यादा, तो समझ जाना कि ये फॉर्मूला गलत रिजल्ट दे रहा है, तब लास्ट वाला यूज करना। मतलब प्रोसेस समझो, मैं सब चीज के लिए आपको तैयार कर रहा हूं कि जब आपको एच की वैल्यू दी नहीं है तब ये वाला फॉर्मूला यूज करना। उस समय आपको हो सकता है कि एच ही निकालना हो, जब एच की वैल्यू देने रखोगे तो एच ही निकालना होगा। तो जब आपने एच निकाला और एच की वैल्यू आर बाई फोर से बड़ा आ गया, तो आपने बोला अरे ये फॉर्मूला तो तभी यूज कर सकते थे जब आर बाई फोर से कम होता है वैल्यू, अब आर बाई फोर से ज्यादा आ गया मतलब ये वाला फॉर्मूला गलत रिजल्ट दे रहा है। तब आप क्या करना, दोबारा कैलकुलेशन करके लास्ट। लेकिन बच्चों मैं सब चीज के लिए तैयार कर रहा हूं, इतने लेवल तक आप जाएंगे नहीं, लेकिन फिर भी अगर कभी ऐसा हो जाए तो ये वाले स्टेप को आपको फॉलो करना है, ठीक है ना। तो हम इस वाले फॉर्मूले से स्टार्ट करेंगे और इन सबका Derivation करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इसमें। तो ये अर्थ है, अर्थ का रेडियस वही पुराना वाला ड्राइंग, अर्थ का रेडियस, उससे एच हाइट ऊपर चला गया कोई, तो उसके लिए जी एच का वैल्यू, जी एच की वैल्यू हम निकाल रहे हैं। सरफेस पे जी एच, जी की वैल्यू आपको पता है, सरफेस पे जी की वैल्यू जो मैंने पीछे भी लिखी थी फिर दोबारा भी लिख दे रहा हूं, G M by R square. अब ये जी एच निकालना है, तो जी एच का इसी लॉजिक से स्टूडेंट अर्थ के सेंटर से इसकी दूरी कितनी है, पहले जब ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे था तो इसकी दूरी आर थी तो आर लिखा गया, अब ऊपर है तो इसकी इसकी वैल्यू जी एच की कितनी होगी, तो जी एच की वैल्यू हो जाएगी student G M upon R plus H का होल स्क्वायर, आर प्लस एच का होल स्क्वायर। अब बोलोगे क्या सर ये फॉर्मूला नहीं है, ये जो अभी लिखा है ये फॉर्मूला है, लेकिन बच्चों इसमें कैलकुलेशन काफी लेंदी हो जाएगा। कैसे जी की वैल्यू पुट करोगे, मास ऑफ अर्थ पुट करोगे, मास ऑफ अर्थ कितना होता है?
Six into ten raise to power twenty four वो पुट करोगे, फिर आर को मीटर में पुट करोगे, एच को मीटर में पुट करोगे, किलोमीटर में आर सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड होता है, तो कैलकुलेशन बहुत लेंदी हो जाएगा। तो हमने बोला सर हमें इसकी वैल्यू पता है और ये वैल्यू बहुत सुंदर होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि इस जी एच को भी इस जी के टर्म में लिख पाए? तो हमने कहा बिल्कुल पॉसिबल है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ G M by R square बनाना होगा। तो कैसे बनाओगे बच्चों? तो G M by R square बनाने के लिए नीचे से, नीचे से आर स्क्वायर कॉमन ले लो। जब आर स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, one plus H by R का होल स्क्वायर। आराम से देख लो, अगर नहीं होता है खुद करके देखो, ये बचेगा। तो एक बात बताओ बच्चों, इस G M by R square को मैं क्या लिख सकता हूँ, G M by R square को मैं जी लिख सकता हूँ। तो यहां से हमारा जो लास्ट वाला फॉर्मूला है वो सबसे पहले बना। जी एच की वैल्यू कितनी आ गई, G upon one plus H by R का होल स्क्वायर। अब देखो बच्चों, यहाँ पे कोई भी एजम्पशन नहीं है, बस हमने कॉमन लिया है, सॉल्व किया है, इसीलिए ये फॉर्मूला सबसे सही रिजल्ट देता है। लेकिन फिर लोगों ने कहा कि सर इसमें भी थोड़ा कैलकुलेशन है, कुछ और छोटा करो, जैसे एक ये स्क्वायर स्क्वायर ना करना पड़े, कुछ ऐसा जुगाड़ करो। तो उसके लिए भी तरीका है कि अगर, लेकिन इसमें एक कंडीशन लगेगा, एक एजम्पशन लगेगा, तो वो क्या है वो मैं बताता हूँ। अगर h की value less than less than R है, यानी या मैं ऐसा बोलूं h बाई आर जो है वो less than less than one है, अगर ऐसा है, चाहे h की value less than less than R कहो, चाहे h बाई आर की value less than less than one कहो, बात बराबर है। तो अब यहां पे मैं एक एजम्पशन लगा सकता हूं बाइनोमियल का। बाइनोमियल का एजम्पशन क्या लगाऊंगा स्टूडेंट, तो देखो जी एच को क्या लिख सकता हूं, इसी फॉर्मूले से देखो जी एच को क्या लिख सकता हूं, जी एच को लिख सकता हूं g into one plus H by R का पावर माइनस टू। बताओ लिख सकता हूं कि नहीं बच्चे? स्क्वायर है, ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, ये पूरा वेरिएबल ऊपर ले लिया माइनस टू हो जाएगा। अब बच्चों यहां पे याद रखो, मैं लिख रहा हूं कि बाइनोमियल एक्सपेंशन का फॉर्मूला कहता है कि one plus x to the power n जो है वन प्लस एन एक्स हो जाता है। One plus x to the power n one plus n x हो जाता है कब? जब x की value less than less than one हो। ठीक है, जब x की value less than less than one है तो वन प्लस एक्स का पावर n जो है वन प्लस एन एक्स हो जाता है। तो अभी हमने वहां एजम्पशन लिया है, तो अगर वहां एजम्पशन लिया है तो ये पावर अंदर चला जाएगा, तो वहां पावर कितना है माइनस टू, तो यहाँ जी एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, जी एच की वैल्यू आ जाएगी फिर g into one minus two H by R, जो कि दूसरा फॉर्मूला है। देखो डिराइव करने को मैंने दोनों फॉर्मूला डिराइव कर दिए। अब ऐसे मैं छोड़ के चला जाता Derivation करा के, तुम कंफ्यूज रहो कौन सा कब यूज करोगे, इसीलिए मैंने ये बताया पहले ही कि यूज कब कौन सा करोगे, फिर सारी चीजें डिस्कस करने के बाद Derivation तो आपके सामने।
इसमें बाइनोमियल का एजम्पशन लगा, इसीलिए मैंने आपको बताया कि ये अगर h के वैल्यू बहुत बड़ी हो जाएगी तो नहीं यूज कर पाओगे। लेकिन इसका क्या है, ये तो हर सिचुएशन में सही रिजल्ट देगा, बस ये बीच वाला सिचुएशन है ना, उसमें थोड़ा आसान करने के लिए ये हमने चूज कर लिया, अदरवाइज ये तो हमेशा सही रिजल्ट देगा आपके लिए, ठीक है ना। तो उम्मीद है ये छोटा सा लेक्चर आपको पसंद आएगा स्टूडेंट। और अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें इस चैनल पे मिलने वाली है। बहुत बहुत धन्यवाद।